हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आपको Ausbildung के बारे में तो लगातार मैं जानकारी दे ही रहा हूं, लेकिन शॉर्ट टर्म Ausbildung क्या होता है? germany में ओल्ड एज होम में जिस तरह से लोगों की रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं हो पा रही है। इसके लिए जो बड़े स्केल पे काम करते हैं इस फील्ड में, ऐसे बड़े बड़े ओल्ड एज होम, उन्होंने एक तरीका निकाला है कि शॉर्ट टर्म में, मतलब तीन साल की Ausbildung को एक ही साल में करा दिया जाए। एक साल में उनको तमाम ट्रेनिंग और स्किल प्रोवाइड कराई जाए ताकि अगले साल से वो लोग नॉर्मल एक स्किल्ड वर्कर की तरह काम कर सकें। सो, एक साल का जो Ausbildung ये होगा उसमें बाकायदा लैंग्वेज स्किल उतनी ही चाहिए, बी वन कम से कम उसको होना चाहिए। बाकी बहुत ही केयरिंग पर्सन वो है कि नहीं, इंटरव्यू के दौरान ही बहुत स्ट्रिक्टली उसको वो ऑब्जर्व करेंगे और तभी जाके वो सेलेक्ट करेंगे कि इसका ओल्ड एज से मतलब कोई ताल्लुकात है क्या, इसके मन में ओल्ड लोगों के प्रति किस तरह के भाव रहते हैं, कैसे ये सिचुएशन हैंडल करेंगे। मतलब आपको लैंग्वेज के साथ में आपका पर्सनैलिटी का भी इंटरव्यू देना है, किस टाइप का आपका थॉट प्रोसेस है। और एक साल में आपको जो ट्रेनिंग दी जाएगी उसके हज़ार यूरो मिलेंगे। 900 से हज़ार के बीच में आपको ये यूरो मिलते हैं और एक साल की ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद में आपको 3000 यूरो मिनिमम आपको मिलने वाले हैं। उसके बाद में आप नॉर्मल एक स्किल्ड वर्कर की तरह ओल्ड एज होम में काम कर सकोगे। लेकिन एक तो होता है नर्स, मान लो जीएनएम या और आगे की क्वालिफिकेशन करके इस फील्ड में आता है, और एक होता है एएनएम। तो जो एएनएम वाला है प्रोग्राम वो है ये। तो आप इस बारे में बिल्कुल क्लियर रहिएगा कि जो बंदा, जो पर्सन खास तौर पे ओल्ड एज होम के लिए खुद को तैयार करना चाह रहा है वो ही इस फील्ड में आए। लैंग्वेज स्किल और वो तो सारी बहुत अच्छे से चेक होगी। हमने अभी रिसेंटली एक्चुअली इसके इंटरव्यू करवाए हैं और मैंने सोचा कि ये बात आपको पता चल जाए कि कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो सोचते हैं कि नहीं, मेरा तो मकसद पैसा कमाना है और सेवा मुझे करनी ही है, किसी भी फील्ड में कहीं भी जाओगे तो काम आपको करना ही है। तो जो मेंटली एकदम क्लियर है कि भाई मुझे आगे पढ़ाई से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं, मैं अपने काम की ट्रेनिंग ले लूँ और उसके बाद मैं सीधा कमाई पे आ जाऊँ, तो ऐसे लोगों के लिए ये बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम हो सकता है। इस बारे में आप विचार करो। अगली जो भी इस तरह की वैकेंसी आएंगी तो मैं एडवांस में अनाउंस करूंगा। इस बार ये वैकेंसी एक्चुअली अचानक से आई तो थी भी दो ही वैकेंसी, इसलिए मैंने इसका ज़्यादा प्रचार नहीं किया। सो फ्रेंड्स, इस बारे में और भी कोई आपकी क्वेरीज होंगी तो आपको मैं ज़रूर बताऊंगा। Thank you so much. Dankeschön.